हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में वैसे स्टूडेंट जो खासकर Jamia millia islamia में जो भी स्टूडेंट इस बार एंट्रेंस एग्जाम दिए हैं, आज हम इस वीडियो में Jamia millia islamia के spot admission के बारे में बात करेंगे। बहुत सारे स्टूडेंट्स का डाउट्स आ रहा है spot admission. इस वीडियो में spot admission का कंप्लीट प्रोसेस बात करेंगे। सबसे पहले तो यह है कि आपको ऑलरेडी पता है कि जामिया के ऑलमोस्ट ज़्यादातर कोर्सेज का रिजल्ट आ चुका है और रिजल्ट चेक करने का लिंक कुछ ये है। मे भी कुछ कोर्स का नहीं आया होगा, लेकिन अब ज़्यादातर कोर्स का जामिया ने फाइनली पब्लिश कर दिए हैं। लेकिन इन सब में समझने वाली बात यह है कि जितने भी कोर्स का रिजल्ट आया है वो सिर्फ फर्स्ट लिस्ट आए हैं। अभी सेकंड लिस्ट किसी भी कोर्स का नहीं है, सिर्फ दो कोर्स का आया है, वो भी Diploma और बीटेक का। इसके अलावा बाकी और ऐसे कोई कोर्स नहीं है जिसके सेकंड लिस्ट आए हैं। तो एक तो सेकंड लिस्ट का इंतजार में बहुत सारे स्टूडेंट है और दूसरा spot admission. तो हम दोनों के बारे में बात कर लेंगे। फ़िलहाल यह है कि हर एक कोर्स का लगभग एटलीस्ट दो लिस्ट या फिर तीन, मतलब सेकंड लिस्ट आने वाला है और वो अभी आज तक का तो छुट्टी ही है, बट आने वाले अगला जो वीक आने वाला होगा इसमें ज़्यादातर कोर्स का सेकंड लिस्ट आ जाएंगे, क्योंकि फर्स्ट लिस्ट के ज़्यादातर कोर्स का एडमिशन करा लिया गया है जामिया के द्वारा। तो सीट्स अगर वैकेंट होंगे सेकंड लिस्ट ज़रूर आएंगे और सेकंड लिस्ट में जो वेटिंग लिस्ट में जिस स्टूडेंट का नाम आया उनका ही नाम आएगा। इसके अलावा किसी और दूसरे स्टूडेंट का नाम, मतलब जिससे किसी भी कोर्स में आपने एंट्रेंस दिया है और अगर आपका उस कोर्स में वेटिंग लिस्ट में नाम आया तो जो सेकंड लिस्ट आने वाला वो वेटिंग लिस्ट वाले स्टूडेंट का नाम आएगा। लेकिन उसमें भी उन्हीं स्टूडेंट का नाम आएगा जिनके रैंक सबसे बेहतर है। किसी का वन टू थ्री वेटिंग में फोर है, इनको मौका मिलेगा। जिसका रैंक फिफ्टी हो या ट्वेंटी हो या एबव हो उनको नहीं मिलेगा, पहले वन टू थ्री फोर वाले को मिलेगा। ये वेटिंग वाले स्टूडेंट के साथ सीन होगा। लेकिन मैं यहाँ पे भी मैं बताना चाह रहा हूँ कि ये दूसरे लिस्ट आएंगे। इस बार ऐसा लग रहा है कि हो सकता है जामिया पहले ही क्लास, क्योंकि क्लासेस भी स्टार्ट हो रहे हैं, तो ये है कि सेकंड लिस्ट का रिजल्ट पब्लिश करते ही तुरंत spot admission का नोटिस निकाला जाएगा और spot admission करा लिया जाएगा। spot admission का प्रोसेस बस ये कि वही स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं जो उस कोर्स में एंट्रेंस एग्जाम दिए हों पहला वो, और spot admission में मेरिट के बेस के पे एडमिशन मिलता है। मतलब यह है कि टॉप मोस्ट मार्क्स जिस स्टूडेंट का एंट्रेंस में है उनको ही एडमिशन मिलेगा spot admission में भी। फिर ये सवाल होगा कि spot admission कब तक आएंगे, तो सेकंड लिस्ट ज़्यादातर कोर्स के आ जाएंगे, उसके बाद जो सीट्स वैकेंट रहेंगे उसके बाद ही आपके spot admission आने के चांसेस है। या फिर ये मान के चलिए कि मिड अगस्त के बाद या मिड अगस्त के आसपास में आपके spot admission को लेकर नोटिफिकेशन आ सकते हैं। फिर एक सवाल होगा कि spot admission पार्टिसिपेट कैसे करें, तो सिंपल सी बात है, spot admission में पार्टिसिपेट करने के लिए जिस लिंक के थ्रू आपने फॉर्म अप्लाई किया था इसी लिंक पे जाएंगे। जाने के बाद यहाँ पे आपको लॉगिन करना पड़ेगा और जिस तरीके से आपके पास मोबाइल में एडमिट कार्ड और रजिस्ट्रेशन स्लिप का ऑप्शन है उसी के जस्ट बगल में आपको स्पॉट रजिस्ट्रेशन का आइकन आएगा और उस पर क्लिक करेंगे और आप जिस कोर्स में आपने अप्लाई किया वो कोर्स सेलेक्ट करेंगे और आप वहाँ पे अप्लाई करने को कहा जाएगा, अप्लाई कर देंगे। उसमें कोई चार्जेस नहीं लगते हैं। आ, लेकिन हाँ याद रखिए spot admission में भी वही स्टूडेंट पार्टिसिपेट कर कर सकते हैं जो जिन्होंने एंट्रेंस दिया हो, और spot admission में भी मौका किसको मिलेगा? जिनके टॉप मोस्ट मार्क्स हो। यानी कि मान लिया अगर दस बच्चे पार्टिसिपेट करते हैं और दस में सबका अलग अलग मार्क्स है, उन सब में सबसे बेस्ट मार्क्स जो होगा उनको ही spot admission में एडमिशन मिलेगा, बाकी किसी और को नहीं मिलेगा। इससे रिलेटेड कोई भी ऐसा डाउट्स क्वेरी होता है आप मुझे कमेंट करिए और आ, बाकी है इंस्टाग्राम पे भी मुझे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे अपने क्वेरी और डाउट्स सोल्व कर सकते हैं। बाकी आ, कोई भी स्टूडेंट AMU Jamia को लेकर ऑनलाइन प्रिपरेशन करना चाहते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर मेंशन है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। बैच जो है मिड अगस्त के आसपास से स्टार्ट किया जा रहा है, आप ज्वाइन कीजिए और अपना ड्रीम यूनिवर्सिटी AMU Jamia में अपना एडमिशन लीजिए। Thank you.